Hello friends, welcome to our channel. तो आज हम बनाने जा रहे हैं टेस्टी और क्रिस्पी से potato bites. ये बहुत ही सिंपल है। तो आइए अब हम देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले potato bites बनाने के लिए हम यहाँ पर ले लेंगे तीन कटे हुए आलू। मैंने इन्हें पहले से धोकर काट लिया है। इन्हें इस तरह से हम काटेंगे। एक कप बेसन, दो चम्मच ओट्स, नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर और तेल। तो सबसे पहले potato bites बनाने के लिए हम बैटर बना लेंगे उसका। तो उसके लिए हम बाउल लेंगे जिसमें हम डालेंगे एक कप बेसन, दो चम्मच ओट्स जो कि पोटैटोज़ को क्रिस्पी टेक्सचर देगी, स्वादानुसार नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बैटर रेडी कर लेंगे। इसे साथ ही साथ हम मिक्स भी करते जाएंगे ताकि जो हमारा बैटर है उसमें लम्स ना पड़े। और आप इस बैटर में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग स्पाइसेस ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है और हमारे बैटर की ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। देखिए इस टाइप का हमारा बैटर रेडी होना चाहिए। अब हम एक कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पर गर्म होने रख देंगे। अब हमारे जो आलू है उन्हें हम बैटर में डिप करते जाएंगे। अब इन पोटैटोज़ को हम डीप फ्राई कर लेंगे। इन पोटैटोज़ को हम मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे ताकि जो हमारे पोटैटोज़ है वो अच्छे से क्रिस्पी बने। अब इन्हें हम पलटते जाएंगे ताकि ये दोनों ओर से अच्छे से पक जाए। और ये हमारे पोटैटोज़ पक चुके हैं, तो अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे और इन्हें सर्व कर लेंगे। तो ये रहे हैं हमारे टेस्टी क्रिस्पी से potato bites बिल्कुल रेडी। अगर आपको ये recipe पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल sisters recipe को। Thank you for watching.